Hello friends, my name is Pallavi Jaiswal. हमारा नेक्स्ट टॉपिक है non steroid anti inflammatory agent. ये इम्पॉर्टेंट टॉपिक होता है एग्जाम्स के लिए। तो जो anti inflammatory एजेंट्स होते हैं ये ऐसी ड्रग्स होती हैं जो इन्फ्लामेशन को रिड्यूस करती है। और इन्फ्लामेशन मीन सूजन होता है, तो इन्फ्लामेशन होता है तो उसके साथ में वहाँ पर पेन भी होता है, इन्फ्लामेशन से पेन अराइज होता है, तो ये पेन को और इन्फ्लामेशन को दोनों को रिड्यूस करता है anti-inflammatory agent. अब जो ग्लूकोकॉर्टिकॉइड्स होते हैं ये स्टेरॉइड anti-inflammatory agents होते हैं, बट ये जो होते हैं इन्हें इनके अनडिज़ायरेबल इफ़ेक्ट की वजह से रिकमेंड नहीं किया जाता है। जो non steroid anti inflammatory agent होते हैं इसके पास में एनाल्जेसिक एंड एंटीपायरेटिक प्रॉपर्टीज़ होती है। ये जो ड्रग्स होती है ये आर्थराइटिस, रेमेटिस के ट्रीटमेंट के लिए एंड स्पॉन्डाइलिटिस के ट्रीटमेंट के लिए यूज़ किए जाते हैं। लेकिन इनके पास क्या होता है, जो एनाल्जेसिक एक्शन होता है वो वीक होता है कंपेयर टू ओपियोइड डेरिवेटिव्स। अब इसका क्लासिफिकेशन है, इसमें एस्प्रिन होती है, मेफेमिक एसिड होता है, फिनाइल ब्यूटाजोन होता है, oxyphenbutazone होता है। इसमें 3 ड्रग इंपॉर्टेंट होती है। सबसे फर्स्ट है ibuprofen. इसका स्ट्रक्चर है, इसमें बेंजीन रिंग क्रिएट करेंगे यहाँ पर, फिर नंबरिंग करेंगे 1 2 3 4 5 6, then इधर से CH3 twice CH CH2 और यहाँ पर CH COH और CH से क्या अटैच कर देंगे CH3। Okay, अब इसका केमिकल नेम है, तो यहाँ पर क्या 2,4 आइसोब्यूटॉल फिनाइल, तो यहाँ पे ये वाला जो पोर्शन है इतना इतना, इसे हम आइसोप्रोपाइल बोलेंगे। यहाँ पे क्या फोर्थ नंबर पे है तो और ये फिनाइल रिंग है, तो ये क्या हो जाएगा 4 आइसोब्यूटाइल फिनाइल और प्रोपिनोइक एसिड, और ये वाला पोर्शन क्या है प्रोपिनोइक एसिड। तो इस तरीके से ये पूरा हो जाएगा 2,4 isobutyl phenyl propanoic acid. इससे प्रॉपर्टी है, ये वाइट क्रिस्टलाइन पाउडर होता है, कैरेक्टरिस्टिक ऑर्डर होता है, कैरेक्टरिस्टिक टेस्ट का होता है, प्रैक्टिकली इनसॉल्युबल होता है वाटर में बट सॉल्युबल होता है अल्कोहल में। मेल्टिंग पॉइंट है 75 to 77 degree centigrade. Storage है, इसे एयरटाइट कंटेनर में स्टोर करके रखना चाहिए। इससे एक्शन एंड यूज़ है, ibuprofen जो होता है उसके पास analgesic and anti inflammatory antipyretic property होती है। ये पेन को रिलीफ करने के लिए यूज़ किया जाता है, जैसे माइग्रेन है, rheumatic disorder and joint disorder. Adverse effect है ibuprofen के, वो GIT disturbance है, हेडेक के, डिजीनेस है, नर्वसनेस है।
oedema etcetera. इसका ऑफिशियल प्रिपरेशन है ibuprofen BP, ibuprofen tablet BP, USP। इसका ब्रांड नेम है आइब्रू प्रोसिन, ब्रूफेन, ब्लूटोन। अब नेक्स्ट ड्रग है oxyphenbutazone. ये भी इम्पोर्टेंट ड्रग है। इसमें क्या, सबसे पहले इसका जो बेसिक स्ट्रक्चर है वो पायराजोलिडीन होता है, जो कुछ इस तरीके से रहता है। ये अलग से भी एग्जाम में पूछा जा सकता है कि इसका स्ट्रक्चर एग्जाम में अलग से ही पूछा जा सकता है। ओके, सो ये इस तरीके का बनता है। तो ये पायराजोलिडीन है। इसके साथ में हम क्या अटैच करेंगे, सबसे पहले इधर CH3 CH2 twice CH2, यहाँ पर O और फिर इधर की साइड डबल बॉन्ड से O डाल देंगे। ओके, यहाँ पर N, ठीक है। अब क्या करेंगे, यहाँ N से एक बेंजीन रिंग क्रिएट करेंगे, फिनाइल रिंग, यहाँ से OH अटैच कर देंगे, ठीक है। अब इसमें सबसे इम्पोर्टेंटली नंबरिंग है इसकी। तो सबसे पहले इतना पोर्शन है, इसकी नंबरिंग करेंगे तो यहाँ 1 2 3 4 5 6। ओके, अब इधर करेंगे 1 2 3 4 5 6। ओके, अब इसका केमिकल नेम लिखेंगे तो यहाँ पर क्या है, 4 ब्यूटाइल, तो फोर्थ नंबर पे ये पूरा क्या है, ब्यूटाइल ग्रुप है, तो 4 ब्यूटाइल 2 2, फिर ब्रैकेट में 4, और फोर्थ नंबर पे इधर आ जाएंगे फिर, ठीक है। 4 हाइड्रोक्सी OH क्या हाइड्रोक्सी ग्रुप है, 4 हाइड्रोक्सी फिनाइल। अब ये क्या है, फिनाइल है, तो 4 हाइड्रोक्सी फिनाइल। Then 1 number पे क्या है, फिर से हम फिनाइल उसको लिखेंगे, तो 1 यहाँ 1 आ जाएगा ना, यहाँ पे 1 है, हमने ऐसे 1 करिए, 1 2 3, तो 1 1 फिनाइल। अब ये पूरा स्ट्रक्चर आएगा है पायराजोलिडीन का, तो ये पायराजोलिडीन 3 5 डायोन, और 3 नंबर पर 5 नंबर पे क्या है, ऑक्सीजन है, और 2 ऑक्सीजन है तो डाई हो जाएगा, और ऑक्सीजन को हम ऑन करके लिखते हैं तो ये क्या हो जाएगा, 3 5 डाई ऑन। तो इस तरीके से 4 butyl 2 4 hydroxy phenyl 1 phenyl, then pyrazolidine 3 5 dione. Okay, ये इसका केमिकल नेम है। और इसकी प्रॉपर्टी है, ये वाइट क्रिस्टल पाउडर होता है, ये ऑर्डरलेस होता है, ये बीटर टेस्ट का होता है, सॉल्यूबल होता है एसीटोन में, अल्कोहल में स्लाइटली सॉल्यूबल होता है, क्लोरोफॉर्म एंड ईथर में। इसका स्टोरेज है, इसे एयरटाइट कंटेनर में स्टोर करना चाहिए। ये as a anti inflammatory agent use किया जाता है। ये acute gout and other disorder के ट्रीटमेंट के लिए भी यूज़ किया जाता है। ऑप्थेल्मिक प्रिपरेशन जो होती है उसमें भी यूज़ किया जाता है ये। जब आई में इन्फ्लेमेशन हो जाता है तो उस कंडीशन में ऑप्थेल्मिक प्रिपरेशन के रूप में इसका यूज़ किया जाता है। जो इम्पोर्टेंट साइड इफ़ेक्ट है इसके वो gastric upset, rashes, mucosal ulceration of mouth, mouth का म्यूकोसल अल्सरेशन होता है, और जीआईटी का भी, जीआईटी में भी अल्सरेशन हो जाता है। ऑफिशियल प्रिपरेशन है इसका, तो इसमें oxyphenbutazone IP, oxyphenbutazone tablet IP, oxyphenbutazone eye ointment BP का ब्रांड नेम है P hydroxy phenyl butazone oxalid butazonic. अब नेक्स्ट ड्रग है indomethacin. तो सबसे पहले इसका स्ट्रक्चर है, तो इसमें हम फिनाइल रिंग क्रिएट करेंगे, ठीक है। अब इसमें इंडोल अटैच करेंगे। इंडोल का स्ट्रक्चर इस टाइप से होता है, तो ये अलग से भी एग्जाम में पूछा जाता है कि इंडोल का स्ट्रक्चर बनाइए। Then फिर आप यहाँ से हम एक और बेंजीन रिंग अटैच करेंगे। यहाँ पर ये जो पूरा स्ट्रक्चर है तीन पार्ट में डिवाइड होगा, ठीक है। दो उसमें फिनाइल रिंग रहेगी और एक इंडोल रिंग रहेगी। अब यहाँ से हमने CH3O attach किया, यहाँ से हमने CH2COH attach किया, यहाँ से CH3 attach किया, फिर N से CO, फिर यहाँ पर Cl attach किया, ठीक है। अब इसकी नंबरिंग इंपॉर्टेंट है इसमें, तो इधर से हम 1 2 3 4 5 6, फिर इधर से भी ऐसे ही इधर से जाएंगे हम 1 2 3 4 5, ओके। और इधर कैसे जाएंगे 1 2 3 4 5 6, ओके। यहाँ से हम क्लॉकवाइज हम इसको लेंगे 1 2 1 2 3 4 5 6, तो इधर भी 1 2 3 4 5 और इधर ऊपर से 1 2 3 4 5 6, इसकी नंबरिंग है। अब 1 4, अब इसका केमिकल नेम देखते हैं, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा 1 1 नंबर से जुड़ा हुआ है, ठीक है। अब यहाँ पर क्या है 4 क्लोरो बेंजोल बोल रहा है, 4 नंबर पे क्या क्लोरीन है, तो 4 क्लोरो। अब यहाँ पर हम इसे बेंजोल क्यों बोल रहे हैं, यहाँ पर CO attach है, इसलिए इसको हम क्या लिखेंगे बेंजोल। तो क्या हो जाएगा 1 4 क्लोरो बेंजोइल 5 मिथॉक्सी। अब 5 नंबर पे क्या है, ये 5 नंबर है, तो यहाँ पे क्या है मिथाइल भी है और ऑक्सीजन भी है, तो हम इसे क्या लिखेंगे 5 मिथॉक्सी। अब यहाँ पर 2 नंबर पे क्या है मिथाइल है, तो 2 मिथाइल। अब ये पूरी रिंग आएगी इंडोल के, तो इंडोल। 3 नंबर पे क्या अटैच है फिर एसिटिक एसिड, तो 3 वायल एसिटिक एसिड। तो इस तरीके से इसका केमिकल नेम है 1 4 chloro benzoyl 5 methoxy 2 methyl Indole then 3 YL acetic acid. Okay, तो इसकी प्रॉपर्टी है, ये white to yellow crystalline powder होता है, ऑर्डरलेस होता है, टेस्टलेस होता है, इनसॉल्युबल होता है वाटर में, सॉल्युबल होता है अल्कोहल में। 155 डिग्री सेंटीग्रेड मेल्टिंग पॉइंट होता है इसका। स्टोरेज होता है, इसे वेल क्लोज कंटेनर में स्टोर करना चाहिए। इसका एक्शन एंड यूज़ है, ये as a anti inflammatory agent use किया जाता है। इसके पास में एनाल्जेसिक एंड एंटीपायरेटिक प्रॉपर्टी होती है। ये rheumatic disorder and pain condition में यूज़ किया जाता है। इसके एडवर्स इफेक्ट है GIT disorders, headache and dizziness. Other side effected depression, coma, blurred vision. इसका ऑफिशियल प्रिपरेशन है indomethacin BP, indomethacin capsule BP USP, indomethacin suppositories BP USP, indomethacin sustain release capsule USP। अब ब्रांड नेम है Indacin, Indocid, Indoxin and Indomed. तो फ्रेंड्स, यहाँ पर ये वीडियो कंप्लीट होती है। आपको यदि वीडियो अच्छा लगा हो तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए एंड हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। और आपको वीडियो के रिलेटेड कुछ और इन्फॉर्मेशन चाहिए तो आप हमारे व्हाट्सएप ग्रुप पर भी ऐड हो सकते हैं, जिसके लिए मैं लिंक आपको डिस्क्रिप्शन एंड कमेंट बॉक्स में शेयर कर दूँगी। Thank you so much.